नमस्कार मैं हूपीती आप देखें सत्यक्त माचार थाना करेल पुलिस वा साइबर सेल टीम द्वारा फरजी तरीके से किसी अन्य के खेट का बेरामा करने वाले दो साथी अप्योगतों को लगों रुपई के साथ किरफ्तार किया गया एसपी ने प्रैस बारता कर पूरी जा कार्याले में साइबर सेल टीम और करेल पुलिस के साथ अपर पुलिस अरी चक आईपियस राजेस कुमार के अपरच्छा में मौजूद यही वे दोनों हैं जिसने किसी अन्य की जमीन का बेरामा का दिया था इसके बाद आकर कार पूलिस ने इनको गिरफ्तार किया है बता कि आविदक बीरेंच सिंग फुर्थ विसंबर दयाल निपासी पहरार सापुर्थ थाना करेल द्वारा प्रात्नपत्र के मात्यम से बताया गया था कि 5 जून 2023 को एक प्यक्ति आया और कहा कि मेरा नाम चैसी राम है मेरी मौजा धकपुरा में करीब साड़े 5 भी का भूमी ह मुझे पैसो की जरूरत है इसलिए भूमी को बेचना चाहता हूँ पीड़े द्वारा खेतवा खतोनी दिखाने को कहा गया तो वैं खेत पर ले गया और अगले दिन खतोनी दिखाई जो मौजा धकपुरा के खाता संख्या 127 गाटा संख्या 666 पटे 0.4400 है मैं दर्जी च जैसी राम पुत्र जुनिवासी ठकपुरा के नाम से थी तो पीड़ित को विश्वास हो गया और उस चमीन का स्वाधा 2,50,000 रुपए में हो गया 14 जून 2020 को उस प्यक्ति द्वारा रिजिस्ट्री कार्या ले करहला कर रिजिस्ट्री कर दी गई जब पीड़ित खेत पर 419,420,466,468,471 पंजी करत किया गया और आकरकार पुलिस ने 21 सितंबर के दिन दोनों साथिरों को गिरफ्तार कर लिया गिरफ्तार अव्युक्त ने पुलिस पुष्टास में अपने नाम पंकज पुत्राम बहादूर निवासी बल्लंपूर थाना घिरोर जगत पाल पुत पताया गया है या जरा आप भी सुनगे उसको आई नहीं व्याद के अटार पर थाना करारी में अपुलिस किया गया है उसमें से नो लोग इसमें सामिल ले हैं आप भी वारे को यह जो चितिंग की ए उसको रफाज किया गया है और एक उनके पाथ से करीब चिद्धा परामन गया है और नाउलाज प्राते में थे वोभी कुसको सीज्ट को नई जी पार्खी तो जो इसमें तरह की पार्जीवारा में पार्किल जाती है, यह अबी तक लग्याता हुआ तक होई वाकि और सिजे के जाम कारी बिंदा हैं जे और भर्लाव जी झाती है